Hello childrens, how are you? तो ये लेसन नंबर फर्स्ट है ग्रामर का। आज हम नए हम नए टॉपिक से स्टार्ट कर रहे हैं, वर्ण के उच्चारण स्थान। ठीक है, आज हम क्या पढ़ेंगे? वर्ण के उच्चारण स्थान। कौन कौन से उच्चारण स्थान होते हैं? जब हम वर्णों का उच्चारण करते हैं ना, तो उनकी जो ध्वनि निकलती है वो कहाँ कहाँ से निकलती है। ठीक है, तो आइए, सभी वर्णों का उच्चारण मुख से होता है। सभी वर्णों का उच्चारण कहाँ से होता है? मुख से होता है। उच्चारण में मुख के जिस अवयव की सहायता ली जाती है उसे उच्चारण स्थान कहते हैं। जैसे अवयव क्या होता है? अंग। अवयव क्या होता है? अंग। ठीक है, वैसे तो हम उच्चारण करते हैं किसी भी वर्ण का तो वो हमारे मुख से होता है। ठीक है, लेकिन फिर भी मुख के अंदर अंग होते हैं ना, अवयव होते हैं, किसी भी अवयव या अंग की सहायता से बोले जाते हैं, उसे उच्चारण स्थान कहते हैं। जैसे मुख में अनेक अवयव होते हैं, अनेक अवयव या अंग होते हैं, जैसे कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, नासिका। ठीक है, जब जब भी हम किसी भी वर्ण का उच्चारण करते हैं तो कौन कौन से अवयव काम में आते हैं, कौन कौन से अंग काम में लेते हैं? कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और नासिका। ठीक है, वर्णों का उच्चारण इन्हीं अवयवों की सहायता से होता है। स्थान विभाजन निम्न रूप से किया जाता है। ठीक है, जो उच्चारण स्थान है ना, इनका निम्न रूप में वर्गीकृत किया जाता है। जैसे कंठ, पहला अवयव क्या है? कंठ। ठीक है, तो कंठ से हम कौन कौन से वर्ण को उच्चारित करते हैं? तो आइए, अकुह विसर्जनीयाम कंठ है, अकुह विसर्जनीयाम कंठ है, अर्थात ए, आ, कै वर्ग। ठीक है, कै वर्ग में कै से लेकर अड़े तक। ठीक है, और विसर्ग, इस इनका कंठ स्थान है। कंठ से उच्चारण किए गए वर्ण कंठे कहलाते हैं। अब देखो, हम सरल भाषा में समझते हैं इसको।
अकुह विसर्जनीय अकुह विसर्जनीय नाम है कंठ है। तो ये एक सूत्र है, ठीक है ना? इस सूत्र को आप याद कर सकते हो तो बहुत इजी हो जाएगा आपके लिए। जैसे ऐसे क्या हुआ, ए और आ, ठीक है? कु दिया हुआ है ना इसमें तो कु से मतलब होता है कै वर्ग सारा, ठीक है? कै वर्ग सारा। कै में पाँच अक्षर होते हैं, क, ख, ग, घ, ठीक है? है और विसर्ग, विसर्जनीय है ना, विसर्ग आदि को कंठ स्थान से बोला जाता है। देखो यहाँ पे दिया हुआ भी है ए आ, ऐसे तो हम रटेंगे तो भूल जाएँगे, लेकिन आपको रटना नहीं है, सिर्फ ये छोटा सा सूत्र है, अकू है विसर्जनिया में कंठ है। एक दो बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है ना। ए से मतलब होता है ए आ, और कु से मतलब होता है कै वर्ग सारा, कै ख ग घ ड़, ठीक है। और विस, विसर्जनिया, विसर्जनिया में मतलब विसर्ग और है, ठीक है ना। ये इतने इतने वर्णों का उच्चारण स्थान क्या होता है, कंठ है, ठीक है, कंठ होता है। फिर देखिए दो, दूसरा आता है तालु। तालु का सूत्र क्या होता है, इचु यसा नाम है तालु, इचु यसा नाम है तालु। बस इतना सा ही आपको लर्न करना है, इसी के अंदर सारे वर्ण आ जाते हैं। कौन कौन से आते हैं, देखो ई से मतलब दोनों ई, चू मतलब च वर्ग, च वर्ग में च छ ज झ ये, ठीक है। ये यसा है ना, यसा, तो इसमें ये और स, स कौन सा, स सलगम वाला, ठीक है। अर्थात इसके अंदर दोनों ई, च वर्ग, ये और स का उच्चारण स्थान तालु होता है, ठीक है ना। तो ये तो आपको देखो लर्न करने ही पड़ेंगे। तालु से उच्चारित वर्ण तालव्य कहलाते हैं। जो तालु से जिन वर्णों का उच्चारण होता है तो उसे क्या कहते हैं, तालव्य, ठीक है। इन वर्णों का उच्चारण, इन वर्णों का उच्चारण करने में जीवा तालु का स्पर्श करती है, ठीक है ना। जब इन वर्णों का हम उच्चारण करते हैं, जैसे बोल के देखिए, ई ई च छ ज झ य, ठीक है ना। इन वर्णों का जब हम उच्चारण करते हैं तो हमारी जो जीवा होती है ना, वो तालु से स्पर्श करती है। कहाँ से स्पर्श करती है, तालु से, इसीलिए इन्हें तालव्य वर्ण कहते हैं, ठीक है। आया ना समझ में। इसका सूत्र क्या होता है, इचु येसा नाम है तालु, इचु येसा नाम है तालु। बस इतना ही आप लर्न कर लो, इसके अंदर सारे वर्ण आ जाते हैं। ओके, अब हम देखते हैं थ्री नंबर का।
मुर्दा। क्या पढ़ेंगे? मुर्दा, ठीक है। ऋतु रसाणा में मुर्दा, इसका सूत्र क्या होता है? ऋतु रसाणा में मुर्दा। अब देखिए इस सूत्र के अंदर ही देखिए आपको सबसे पहले क्या दिखाई दे रहा है? री। री से मतलब दोनों री, संस्कृत में टू री होती है, दो री होती है, बड़ी री और छोटी री, ठीक है। हिंदी में एक होती है, संस्कृत में दो री होती है। टू, टू मतलब टे वर्ग पूरा, टे ठे डे ढ ण, ओके। और रे, रे से रे, से, सा से से, ठीक है। नाम मतलब नाम। तो अब देख लीजिए यहाँ से ऋतु रसाणा में मुर्दा, इतने वर्ण आते हैं ना, दोनों री, टे वर्ग और रे और से आदि का उच्चारण स्थान क्या होता है? मुर्दा, मतलब मसूडे बोलते हैं अपने सरल भाषा में, लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं ना मसूडे, उन्हें बोलते हैं मुर्दा, ठीक है। इस स्थान से उच्चारित वर्ण मूर्धन्य कहलाते हैं। अगर हम किसी भी वर्ण को बोलते हैं तो ये हमारी जीवा है ना, किससे स्पर्श करती है? मुर्दा से, ठीक है। तो इसे ऐसे इस स्थान से, मुर्दा से, कौन से स्थान से? मुर्दा से, मुर्दा से उच्चारित वर्ण क्या कहलाते हैं? मूर्धन्य, ठीक है। क्या कहलाते हैं? मूर्धन्य। इन वर्णों का उच्चारण करते समय जीवा ऊपर के दांतों के साथ ऊपर खुरदरे हिस्से मुर्दा का स्पर्श करती है, ठीक है। जब भी हम इन वर्णों का ऋतु रसाणा में मुर्दा, जितने भी इसमें वर्ण आते हैं उन वर्णों का हम उच्चारण करते हैं तो हमारी जो जीवा है वो जो दांतों के नीचे, दांतों के ऊपर होता है ना, जिसे हम मसूड़े बोलते हैं, उन्हें मुर्दा बोलते हैं, ठीक है। तो उससे हमारी जीवा स्पर्श करती है। अब फोर नंबर में दंत, कौन सा दंत? अब इसका सूत्र होता है लरी तुलसा नाम है दंता, लरी तुलसा नाम है दंता। लरी मतलब लरी, जैसे री होता है ना वैसे संस्कृत में लरी भी होता है, ठीक है ना, लरी। और तू मतलब तय वर्ग पूरा, ते थे दे धन है, ठीक है। ले से ले और से से से, कौन सा से? से सपेरा वाला, ठीक है ना। तो अब देख लीजिए यहाँ से ऋतु रस, सॉरी लरी तुलसा नाम है दंता में कौन कौन से वर्ण आते हैं? लरी, तय वर्ग पूरा, तय थे दे धन है, ठीक है। ल और से का दंत उच्चारण स्थान होते हैं, ठीक है। जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो हमारी जीवा है वो किससे स्पर्श होती है? दंत मतलब दांतों से, ठीक है ना। जो दांत होते हैं ना हमारे मुख में, उससे स्पर्श होती है, ठीक है। दंत स्थान से उच्चारित वर्ण दंते कहलाते हैं। अगर ये जो वर्ण है इनका उच्चारण स्थान दंत हो गया तो ये वर्ण क्या कहलाएंगे? दंते वर्ण कहलाते हैं, ठीक है। इन वर्णों का उच्चारण कर उच्चारण करने में जीवा दांतों से स्पर्श करती है। कौन से वर्णों का उच्चारण करते हैं इसमें? दंते वर्ण। दंते वर्ण कौन कौन से होते हैं? लरी, तैवर्ग, ल और स। अब इनको आप ऐसे रट तो सकते नहीं हो, ठीक है ना। ये छोटे छोटे सूत्र दिए हुए हैं तो ये आपको लर्न करने ही पड़ेंगे, ठीक है ना। इसमें सब कुछ आपके लर्न हो जाएगा, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे, चलो इतना काफ़ी हो गया आपके लिए। अब हम आगे वाले वीडियो में पढ़ेंगे जो बच गए वो, ठीक है। तो अब आपको क्या है कि होमवर्क में बस इतना ही मिलेगा, ये पांच सूत्र है ना, सॉरी चार, तो ये आपको लर्न करना है, ठीक है ना। अकू है विसर्जनिया में कंठ है, अकू है विसर्जनियाम कंठ है, ठीक है ना। इसमें फिर पता लग जाएगा हमें कौन कौन से वर्ण आते हैं, ठीक है। इचु ऐसा नाम है तालु, ठीक है। इचु ऐसा नाम है तालु, मतलब इसमें भी अगर ये सूत्र याद हो गया तो सारे वर्णों का हमें पता लग जाएगा कि इसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं, ठीक है। मुर्दा में रिटु रसाणा में मुर्दा और दंते में लरी तुलसा नाम है दंता। ये सिर्फ ये आपको फोर सूत्र है ये लर्न करने हैं। अगर पाँच छः बार पढ़ोगे ना तो याद हो जाएंगे, ठीक है। और ये याद होने से हमें क्या है कि रट रटना नहीं पड़ेगा, फिर ये सूत्र माइंड में आते ही सब सारे जितने भी वर्ण है वो हमारे माइंड में आ जाएंगे कि इसके अंदर कौन कौन से वर्ण आते हैं, इनका कौन कौन सा उच्चारण स्थान है, ठीक है। ओके है, thank you, have nice day.